सम प्रकाश तम पाख दू नाम भेद विधि कीन। शशि शोषक पोषक समझी, जग जस अप जस दीन। क्या कहते हैं बाबा जी कि महीने के दो पखवाड़े में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया है। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ने वाला और दूसरे को उसका घटने वाला समझकर जगत में एक को सुयस और दूसरे को अपयस दे दिया गया। आगे क्या कहते हैं तुलसी बाबा जी? जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम मैं जान। बाबा जी ने कहा, जड़ चेतन जग जीव जत, सकल राम मैं जान, बंदहूँ सबके पद कमल, सदा ज़ोर जुगपान। क्या कहा बाबा जी ने? तुलसी बाबा जी ने अपने लिए कहा है कि मैं सबको राम, मैं जब इस रामचरितमानस का उन्होंने रचना चालू किया तो उन्होंने सबको दुष्टों से लेकर संतों से लेकर सज्जन से लेकर असज्जन से लेकर नाग, किन्नर, गंधर्व, राक्षस, भूत, प्रेत, पिशाच सभी को उन्होंने प्रणाम करते हुए इस रामचरितमानस का उन्होंने रचना करी। और क्या कहा कि जड़ चेतन जग जीव जत सकल राममय जान। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं सभी प्रकार के, सबको राम में जानकर मैं उन सब के चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वन्दना करता हूँ। ये किसने कहा? बाबा जी ने। क्यों कहा? क्योंकि उनको पता था आने वाले समय पे और जिस समय मैं ये रामचरितमानस लिख रहा लिख रहा हूँ इसका विरोध इतना होगा कि पूछिए मत। और जब जब ये समय पृथ्वी पर चलता रहेगा और इसका विरोध करने वाले विरोध करते रहेंगे। इसीलिए बाबा जी ने कहा कि हम जड़, मतलब जो विरोध करने वाले हैं वो जड़ चैतन्य जो समझदारी हैं, यहाँ पे जड़ की परिभाषाएँ जो है वो वृक्ष या पत्थर से इनसे नहीं है। जड़ यानी मनुष्य रूपी जड़, जिनके ना सोचने की शक्ति है ना समझने की शक्ति है, वो सिर्फ दूसरों की बुराई करने वाले होते हैं। बाबा जी ने उनके लिए और इसके बाद तुलसी बाबा जी ने क्या कहा? देव दनुज नर नाग खग प्रेत पितर्व गंधर्व। देखिए बाबा तुलसी बाबा जी ने कितनी बढ़िया चौपाई लिखी है।
कि सबको बंदहु किन्नर रज निचर कृपा करहूँ। अब सर्व सभी से उन्होंने हाथ जोड़ के किससे कहा? देवताओं से, दैत्य से, मनुष्य से, नाग से, पक्षी से, प्रेत से, पीतर से, गंधर्व से, किन्नर से, और यहाँ तक उन्होंने निशाचर सबको प्रणाम करते हुए कहा कि अब सब लोग मुझ पर कृपा कीजिए। क्या कहा? बंदहु किन्नर रजनीचर कृपा करहूँ अब सर्व, सभी लोग अब कृपा करें, क्योंकि अब मैं सभी को राममय जान के, राम सभी को राममय, राम की भक्ति में पूरे संसार को समझ कर मैं इसकी रचना कर रहा हूँ। इसलिए अब सब लोग कृपा करें, जो कुछ भी है, जो हमें पता है, जो नहीं मालूम है, कोई ना कोई कुछ ना कुछ आके हमें इससे अवगत कराएं और अपना, अपनी कृपा हमारे ऊपर रखें।